आज के क्लास में हम कुछ ऐसे शब्दों को पढ़ने वाले हैं जो आपको शब्दों की पोजीशनिंग के बारे में बात करता है। इसको प्रेपोजिशंस कहते हैं। अच्छी खासी वर्ड लिस्ट है, मैं उनमें से लेकर के आई हूँ मोस्ट इंपॉर्टेंट जो आपके रियल। अच्छा, ये कैसे डिसाइड होता है कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है? देखो, सबसे ज्यादा जो यूज होता है ना रियल लाइफ में हमारे, तो उनको जो है आप ऐसा कंसिडर कर सकते हो कि आपके पर्सपेक्टिव से, आपके लहजे से, आपके इस्तेमाल से वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ऐसे मैं सोच रही हूँ इसकी पूरी लिस्ट ही आपको करा दूं एक एक करके पार्ट्स में, क्योंकि एक क्लास जो है बहुत लंबी हो जाएगी, तो मैं पार्ट्स में सोच रही हूँ सारे क्लासेस करा दूं। अगर आपको ये सारी क्लासेस चाहिए तो कमेंट करके मुझे बताना कि मैम प्रेपोजिशन की पूरी वर्ड लिस्ट करा दो, ठीक है। तो पार्ट्स ऑफ स्पीच की क्लास करा रखी है, ये वाली करा के फिर प्लेलिस्ट अलग बना दूंगी उसकी, ठीक है। क्लास को आगे बढ़ाते हैं। आप देख रहे हैं Sanreeti English Academy, मैं हूं प्रीति मैम। सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा ताकि आगे की क्लासेस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें। और अब क्लास को शुरू करते हैं। सबसे पहला शब्द है ऑन, जिस जो इस्तेमाल होता है पर के जगह पर, ठीक है। आ, पर जो है हम हिंदी जब बोलते हैं तो हम लोग पर जो है कई बार ये लगाने के लिए बोलते हैं ना, पॉज लगाने के लिए, पर तुमने ऐसा क्यों किया, पर उसने ऐसा क्यों बोला, ठीक है। तो ये वो पर नहीं है, ठीक है। ये है आ, किसी चीज के बारे में जो किसी दूसरी चीज से संबंधित हो। जैसे जब कोई चीज दूसरी चीज को टच करती हुई हो तो हम ऑन और उसके रखने का पोजीशन की हम बात करें, उस पर्टिकुलर चीज के पोजीशन की बात हम करें तो हम ऑन का यूज करते हैं। जैसे बुक मेज पर है, है ना, the book is on the table, clear, the book is on the table. Over, ऊपर या के ऊपर, है ना, इसको यूज करते हैं। लेकिन आपको ये समझना होगा कि हर वाक्य जहां पर ओ, ओ, ऊपर का इस्तेमाल हो रहा है, आप हर उस वाक्य में ओवर का यूज नहीं कर सकते, because इसकी यूजेज के हिसाब से वर्ड्स अलग अलग है इंग्लिश में, ठीक है। कैसे ओवर हम तब यूज करेंगे जब दो चीजें जो हैं, जिन दो चीजों के बारे में आप बात कर रहे हो वो एक दूसरे को टच नहीं कर रही हैं। जब कोई चीज, जब कोई चीज टच ना करे, टच जब नहीं कर रही है तब बात करेंगे, ठीक है। जैसे पंखा मेरे सिर के ऊपर है, the fan is over my head. तो यहाँ पे मैं किस किसकी बात कर रही हूँ, अपने सर की बात कर रही हूँ और अपने सर के ऊपर लगे पंखे की बात कर रही हूँ, राइट। तो पंखा मेरे सर के ऊपर है तो सही, पर वो लग नहीं रहा मेरे सर को। हाँ, अब टूट के गिर जाए वो अलग बात है, बट अभी फिलहाल एज ऑफ now जो कंडीशन है, जो सिचुएशन है, पंखा मेरे सिर के ऊपर तो है पर लग नहीं रहा मेरे को आकर के। तो यहाँ पर इसको डिस्क्राइब करने के लिए हम ओवर वर्ड का यूज करेंगे। फिर है इन, जिसका इस्तेमाल होता है जब भी आप में का बात करते हो, जब भी आप हिंदी में में यूज कर रहे हो। लेकिन आपको यहाँ पे भी ध्यान देना होगा, ठीक है। कैसे ध्यान देना होगा, जैसे आप लोकेशन के बारे में बता रहे हो कि मोना पुणे में रहती है, मोना लिव्स इन पुणे, Mona lives in Pune, ठीक है। फिर यूज होता है जब कोई सामान दूसरे सामान के अंदर हो, है ना। It is in, in the box, in the box मतलब बॉक्स के अंदर है, बॉक्स के अंदर है, इन द बॉक्स, ठीक है। इस तरीके से इनको हम लोग यूज करेंगे इंग्लिश में। फिर दूसरा वर्ड है हमारे पास into, I N T O, into. इसका मतलब होता है में, के अंदर और भीतर। ये तीनों में से कोई भी वर्ड अगर आप अपने, अम, यूज कर रहे हो, अ, हिंदी में तो उसके इंग्लिश में इनटू का यूज करेंगे, सिर्फ एक कंडीशन को ध्यान में रखते हुए। वो कंडीशन क्या है कि जब कोई चीज किसी एक चीज से किसी दूसरी चीज में जाए, है ना, कोई एक चीज जो है किसी एक जगह पर है, वहां से उठ करके वो दूसरी चीज में चली जाए तो इनटू का यूज करते हैं। उदाहरण देखोगे तो बेटर समझ में आएगा। जैसे मेंढक कुएं में कूद गया, राइट। अब देखो मेंढक कहाँ बैठा हुआ था भैया, कुएं के बाहर बैठा हुआ था, किनारे पे बैठा हुआ था। तो अभी वो किनारे से कुएं के अंदर कूद गया। गेटिंग my point, किनारे से कुएं के अंदर कूद गया। तो जब कोई एक चीज एक जगह से दूसरी जगह को मतलब चली जाए, दूसरी जगह में घुस जाए, तो उस वहां पर इनटू का यूज करते हैं। तो कहेंगे the frog jumped into the well. क्या कहेंगे? The frog jumped into the well. आगे बढ़ेंगे, के अंदर के भीतर, विदीन वर्ड का यूज करेंगे। विदीन अंतर्गत से आप समझ सकते हो कि विदीन कहां पर यूज होगा, ठीक है। के अंदर या के भीतर इसका मतलब तो होता है, लेकिन ये लिमिट को सेट करता है, अंतर्गत, है ना, लिमिट को सेट करना। जैसे आपने दो डेट्स अगर बोली हैं तो विदीन, विदीन, जैसे हम लोग कहते हैं ना विदीन टू डेज, है ना, विदीन टू डेज मतलब आपने लिमिट सेट किया, पहला दिन दूसरा दिन, यही लिमिट है, इसी दोनों दिन के बीच में करनी है, नहीं तो फिर वो काम नहीं होना है, ठीक है। जैसे मैं इस काम को चार दिनों के अंदर पूरा करूंगा, तो चार दिन की हमने लिमिट सेट कर दी। क्या कहेंगे? I will finish this work within four days, right. ना चार दिन से पहले ना चार दिन के बाद। हमने क्या किया, लिमिट सेट कर दिया, कहा कि चार दिन के अंदर अंदर पूरा कर देंगे, है ना, चार दिन के अंदर अंदर पूरा कर देंगे। तो हमने लिमिट को सेट किया, लिमिट हमारी क्या है, चार दिन, है ना। तो चार दिन के अंदर तीसरे दिन भी खत्म हो सकता है, दूसरे दिन भी खत्म हो सकता है, लेकिन चार दिन से ज्यादा जाने का चांस नहीं है क्योंकि हमने लिमिट सेट करी हुई है, है ना। इसीलिए विदीन वर्ड का हमने यूज किया। I will finish this work within four days. आगे बढ़े चलिए, नीचे के नीचे या अधीन वर्ड यूज होता है अंडर का। देखो नीचे तो एज सच नीचे या के नीचे जो है वो तो प्लेसमेंट को लेकर के यूज होता है कि हाँ बिल्ली जो है टेबल के नीचे है, चूहा जो है वो पलंग के नीचे है, ऐसे बात करते हैं। लेकिन अधीन के जगह पर अंडर का जब यूज होता है, अंडर मतलब अधीन के जगह पर भी आप अंडर का यूज करते हैं। यहाँ पर जो है वो अधीन किसी चीज के प्लेसमेंट को लेकर के नहीं होता है, यहाँ यहाँ रैंक पोजिशनिंग को लेकर के यूज होता है। जैसे कहते हैं ना कि अरे वो मेरे अंडर काम करता है, है ना, मेरे अधीन काम करता है, मेरे अंडर काम करता है, है ना, जूनियर टू मी है, मेरे अंडर काम करता है, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरीके से भी अंडर का यूज करते हैं। जैसे बिल्ली मेज के नीचे है, the cat is under the table. ये तो सिंपल है कि भैया बिल्ली जाके टेबल के नीचे बैठ गई तो हमने कहा the cat is under the table. किसी ने पूछा बिल्ली कहाँ है, कहेंगे the cat is under the table. Clear हो गया। इसके अलावा वो मेरे अधीन काम करता है अगर आपको कहना हो तो कहेंगे he works under me, he works under me, वो मेरे नीचे काम करता है। कहते हैं ना कि वो मेरे से जूनियर है। देखो कहने का ना तरीका होता है, एक तो आप कह सकते हो बदतमीजी से कह सकते हो कि अरे क्या बोलते हैं वो तो मेरे नीचे काम करता है, वो मैं, है ना, इस तरीके से लोग बहुत मतलब पोलाइटली नहीं कहते हैं इस चीज को। आप he is junior to me कह सकते हो, सेम मैसेज कन्वे होगा। आप कह सकते हो ही वर्क्स अंडर मी, वहां पर भी सेम मैसेज ही कन्वे होगा, ठीक है। तो ऑलवेज ट्राई कि भले आपसे आपके अंडर काम कर रहा हो या कर रही हो, बट ऑलवेज मेक श्योर कि ह्यूमन है हम लोग, है ना, हमें सबकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला वर्ड है आ, कब यूज होगा, जब किसी भी वाक्य में आप का, के या की का यूज करेंगे, ठीक है। तीनों में से कोई भी यूज करेंगे ना तो ऑफ का यूज कर लेंगे। और का, के, की ना ये कंप्लीटली डिपेंड करता है कि आप कौन से कौन सा वाक्य यूज कर रहे हो, और विषय वस्तु के ऊपर डिपेंड करेगा का लगेगा, की लगेगा, के लगेगा, क्या लगेगा, ठीक है। जैसे आम, जैसे किताब का कवर है ना, कहेंगे कवर ऑफ बुक, वहां पर वो वाला ऑफ लगेगा। ये है ऑफ जिसका मतलब होता है बंद। क्या चेंज हुआ, वहां पर सिंगल एफ था, यहां पर डबल एफ हो गया, ठीक है। एक लेकिन इसका मतलब हो गया बंद, क्लोज, है ना, बंद हो गया इसका मतलब। जैसे लाइट बंद कर दो, कहा हमने switch off the light, switch off the light. आपने बहुत किसी को सुना होगा बोलते हुए कि अरे आज मेरा ऑफ है, है ना। तो आपने कभी सोचा है कि वो कौन सा ऑफ लगा रहा है, ओ डबल एफ लगा रहा है कि ओ एफ लगा रहा है? मैं बता दूं वो ओ डबल एफ लगा रहा है, क्योंकि वो बंद, क्लोज, छुट्टी के बारे में बात कर रहा है, तो वो ओ डबल एफ लगा रहा है कि आज मेरा ऑफ है। दोनों का ना स्पेलिंग में बहुत माइनर डिफरेंस है, क्योंकि मतलब कंफ्यूजन वाला डिफरेंस है, माइनर तो नहीं मेजर डिफरेंस है, बट कंफ्यूजन वाला डिफरेंस है। एक में एक एफ लगता है, एक में डबल एफ लगता है, ठीक है। और बहुत ज्यादा uh, मतलब uh, हम लोग यूज टू भी नहीं है इस तरीके के स्पेलिंग से, ठीक है। जैसे एक कौन सा है हमारे पास, एक ऑफ ऑफ है, एक टू टू है, ठीक है, ये दोनों हैं। तो इसमें कंफ्यूजन होती है लोगों को, लेकिन आपको नहीं होनी चाहिए क्योंकि आप मेरी वाली क्लास अटेंड कर रहे हो। और दूसरी बात क्या है ना, उच्चारण दोनों का सेम है, ऑफ ऑफ है ना, जैसे टू टू का उच्चारण सेम है, यहाँ पर भी उच्चारण जो है वो सेम है, तो इस वजह से कई बार जो है लोगों को कंफ्यूजन हो जाती है। बट आप याद रखना कि ऐसे याद रखना इसको, जहां पे एफ अगर ज्यादा लगा है इसका मतलब है वो बंद के बारे में बात कर रहा है, ठीक है।
चलो, अगला है से, जिसका मतलब होता है फ्रॉम, और आप कहाँ से बिलोंग करते हैं ये बताने के लिए। आप कहीं भी किसी भी वर्ड में, वाक्य में अगर से का यूज कर रहे हो ना, जैसे वह दिल्ली से आया है, he has come from Delhi, है ना, सोमवार से शुक्रवार, मंडे टू फ्राइडे, है ना, इस तरीके के वाक्यों में फ्रॉम का यूज होता है। अच्छा नहीं, मंडे टू फ्राइडे हुआ तो टू के जगह पर भी से का यूज होता है, लेकिन जब आप लोकेशन की बात करोगे तो उसके जगह पर देखो से का क्या हो गया, से के जगह पर टू और फ्रॉम दोनों यूज हो सकता है, राइट। लेकिन लोकेशन की बात करेंगे तो फ्रॉम लगाएँगे और हम लिमिट की बात करेंगे तो टू लगाएँगे, ठीक है। जैसे वो दिल्ली से आया है, he has come from Delhi, और सोमवार से शुक्रवार, मंडे टू फ्राइडे, ठीक है, दोनों बता दिया। चलो, के लिए इस्तेमाल करेंगे शब्द फॉर का। इसकी तो कॉन्सेप्चुअल वाली क्लास में मैं फॉर के ऊपर अलग से करा चुकी हूँ, देख लेना उसको, ठीक है। जैसे ये उसके लिए है, दिस इज फॉर हिम, ये उसके लिए है, दिस इज फॉर हिम। बता दूँ, हिम जो है वो पुरुष के लिए यूज होता है। इसी जगह पर अगर किसी महिला की बात करनी होती तो हम लोग हर वर्ड का यूज करते हैं, दिस इज फॉर हर, ठीक है। चलो, साथ के साथ या साथ में इस्तेमाल करते हैं शब्द विथ का। किसका यूज करते हैं? विथ का यूज करते हैं। जैसे मैं अपने दोस्तों के साथ खेलता हूं, I play with my friends. तो जहाँ पर भी साथ की बात आती है ना, वो अपने माता पिता के साथ आया, मैं अपने दोस्तों के साथ खेलता हूं, ठीक है। वहाँ पर हम विथ का एसोसिएशन की जहाँ पर बात होती है तो हम लोग विथ का इस्तेमाल करते हैं। क्लियर हो गई बात? फिर है द्वारा, के द्वारा, से या के जरिए से इस्तेमाल करते हैं शब्द बाई का, ठीक है। देखो द्वारा या के द्वारा बहुत ज्यादा प्रैक्टिकली हिंदी में हम लोग यूज नहीं करते हैं, हम लोग यूज करते हैं से, है ना। से के जरिए से कभी यूज उतना नहीं करते हम लोग, है ना। तो हम लोग से का ही मोस्टली यूज करते हैं। जैसे वो बस द्वारा आया, आपने आखिरी बार ये लाइन कब बोली थी? बोली है क्या कभी? ट्रेन द्वारा आया, प्लेन द्वारा आया, कार द्वारा आया, नहीं बोलते हैं ना। हम लोग बोलते हैं अरे बस से आया, अरे ट्रेन से आया, अरे प्लेन से आया, कार से आया, है ना, ऐसा बात करते हैं। इसी मैंने इसीलिए मैंने कहा द्वारा, के द्वारा, के जरिए से बहुत ज्यादा प्रैक्टिकल वर्ड्स नहीं है, हिंदी में भी हम लोग यूज नहीं करते हैं। हम लोग हिंदी में से का यूज करते हैं, बट आप से का यूज करो, द्वारा का यूज करो, के द्वारा का यूज करो, के जरिए से का यूज करो, इंग्लिश में आपको बाई का यूज करना है। He came by bus, he came by flight, he came by train, he came by car, ठीक है, आप इन सबको यूज कर सकते हो। फिर है विरुद्ध या के खिलाफ इस्तेमाल करते हैं अगेंस्ट का, और ये हर उस बंदे के लिए आप यूज कर सकते हो जो आपके खिलाफ है, ठीक है। खिलाफ का मतलब तो समझते ही हो ना हिंदी में। वो हमेशा मेरे विरुद्ध शिकायत करता है, he always complains against me, he always complains against me. बारे में या के बारे में इस्तेमाल करते हैं अबाउट का। किसका इस्तेमाल करते हैं? अबाउट का, ठीक है। जब आप किसी के बारे में या कोई चीज के बारे में, किसी सिचुएशन के बारे में बात करें, मुझे अपने शहर के बारे में बताओ, tell me about your city, tell me about your city.
बिटवीन बीच में या के बीच में यूज करते हैं इन दोनों के जगह पर, लेकिन जब दो बंदे की बात करें तभी बिटवीन का यूज करें, दो से ज्यादा के लिए बिटवीन का यूज ना करें। जैसे आप, आप दोनों अपने बीच केक बांट लें, divide the cake between you two. फिर है अमंग। अब दो से ज्यादा लोगों की हमें बात करनी हो तो क्या करेंगे, हम अमंग का यूज करेंगे। सिंपल आंसर है, अंग्रेजी के बाद सारी चीजों का जवाब है भैया। दो के लिए यूज नहीं करना तो दो से ज्यादा के लिए क्या यूज करेंगे, अमंग का यूज करेंगे। मैं दस लोगों के बीच में था, I was among ten people, I was among ten people. Through इस्तेमाल करते हैं से या द्वारा के माध्यम से। जब कोई एक चीज दूसरी चीज से होकर के गुजरे तो गुजरे फिर निकल जाए, समझ रहे हो बात को, सिर्फ गुजरे नहीं, सिर्फ घुस नहीं जाए, निकल भी जाए, तो थ्रू का यूज करते हैं। जैसे पानी पाइप से गुजर रहा है, water is passing through the pipe, पानी इधर उधर से नहीं जा रहा, पाइप से होते हुए वो निकल रहा है, तो पाइप जो है वो मीडियम है उसका, तो हमने थ्रू का यूज किया। तो याद रखना मीडियम जिससे ट्रैवल करके कोई चीज जो है जाती है वो जो है वहां पर थ्रू का यूज करते हैं। जैसे जिंदगी जो है गमों के सागर में तैरते हुए जाती है, हम लोग कहते हैं ना कि अरे आजकल मेरी जिंदगी जो है ना बहुत दिक्कत से गुजर रही है, राइट। तो वहां पर भी थ्रू का, I am like my life is going through troubles, इस, इस तरीके से हम लोग इसका यूज करते हैं, ठीक है। अबव ऊपर या से ऊपर, किसी सतह के ऊपरी स्तर के ऊपर की बात करेंगे तो अबव का यूज करेंगे। जैसे आकाश हमारे सिर के ऊपर है, the sky is above our head, हमारा सर है उसके ऊपर की सतह है, उसके ऊपर आकाश है, तो हम अबव का यूज कर लिया हमने यहाँ पर, ठीक है। तो ये कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रीपोजिशंस जो हमारे रोज के लाइफ में यूज होते हैं। लिस्ट इसकी अच्छी खासी है, आप चाहो तो मुझे कमेंट करके बताओ कि मैम इसकी लिस्ट कंप्लीट करा दो, मैं part one, part two, part three, part four करके इसकी पूरी की पूरी लिस्ट आपको कवर करा दूंगी अच्छे से। फिर प्लेलिस्ट भी बना दूंगी ताकि जब भी आपको रिवीजन करने की इच्छा हो या किसी को शेयर करने की इच्छा हो, क्योंकि देखो आप पढ़ लिख लोगे, आप अंग्रेजी बोलने लगोगे तो आप भी चाहोगे ना कि आप जिनको जानते हो वो भी अंग्रेजी बोले, उनको भी आप वो प्लेलिस्ट शेयर कर सकते हो, है ना। तो कमेंट करके फटाफट से बताओ। आप देख रहे हैं Sanreeti English Academy, मैं हूं प्रीति मैम। सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। कोई सी भी कोर्स करनी हो, बेसिक से pro, English writing, English grammar, English reading या ई बुक्स लेनी हो या फ्री कोर्स करनी हो तो हमारी ऐप Sanreeti English Academy को डाउनलोड और इंस्टॉल कर लीजिएगा। कोई दिक्कत हो तो इस नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज करके बात कर लीजिएगा। ई बुक्स हमारी इस वेबसाइट पर भी अवेलेबल हैं, पीडीएफ वाली किताबें हैं तो डाउनलोड कर लीजिएगा। फेसबुक इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिएगा। व्हाट्सएप का ग्रुप नहीं तो टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, दोनों में से कोई भी कर लेना, दोनों कर लोगे तो और बेटर होगा क्योंकि रोज की अपडेट्स जो होती हैं वो आपको मिल जाती हैं, साथ ही कोई ऑफर वगैरह चल रहा हो वो मिल जाता है, रोज की क्लासेस आपको आपके मोबाइल पर डिलीवर हो जाती हैं, मिल जाती हैं। तो ये सारी फैसिलिटीज अवेल करने के लिए व्हाट्सएप का ग्रुप नहीं तो टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन कर लेना पक्के से, ठीक है। और इसके अलावा मैं आपको मिलूंगी आपकी अगली क्लास में, और कमेंट करके बताना हाँ क्लास चाहिए कि नहीं प्रपोजिशन वाली। और, और ठीक है, चलो कल मिलते हैं। आप देख रहे हैं Sanreeti English Academy, मिलते हैं कल आपसे। Till then thank you so much for watching, stay tuned.